तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बच्चों के दूद के दातों का महत्व। जब एक नवजा शिशु होता है तो शुरुआत में उसके दूद के दात निकलते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि दूद के दातों का क्या-क्या महत्व होता है हमारे जीवन में, आज मैं आपको कुछ ऐसी ही टिप्स बता होगी, तो आईए देखते हमारी इस वीडियो, टिप नमबर वन, बच्चा इन दातों की मदद से ही चीजों को चबाना सीखता है, वैं बो पर वलत में उस थान को खाली नहीं छोड़ना चाहिए, और दूसरा दात तुरंत लगवा लेना चाहिए, चिप नमबर टू, बच्चों के दूद के दातों की भी सही देखबाल की जानी चाहिए, कुछ भी खाने के बाद उसके दातों की सफाई जरूर की जानी चाहिए, दातों में चिपकने वाले खादय पदार्थ बच्चों को बिलकुल ना दे, रेशेदार खादय पदार्थ ही खिलाएं, टिप नमबर 3, बच्चों को हमेशा संतुलित आहार दे, इस बात का हमेशा ध्यान रखे की दात एक ही बार बनते हैं, उनमें कोई विकास और परिव परतन नहीं होता, टिप नमबर 4, बच्चों के भोजन में कैल्शियम योगपदार जादा से जादा दे, कच्चे फल और सबजिया खाने की आदर डाले, ताकि उन्हें चबाने से दातों और मसूडों का वययाम हो सके, टिप नमबर 5, बच्चे के जब दात निकलने की शु परतन नहीं हो पाता है, जब आपका बच्चा दो साल का हो जाए तो उसे दन चिकित सर के पास जरूर ले जाएं, ताकि आपको अपने बच्चों के दातों के विशे में उचित जानकारी मिल सके, टिप नमबर 6, बच्चों के दूद के दात आसमें गिर जाते हैं, उनमें क कैविटी हो जाती है, बच्चों के दातों में बड़ों के मुकाबले कैलशियम की मातरा कम रहती है, यही वज़ा है कि दूद के दातों में कैविटी बहुत जल्दी हो जाती है, पहले यह एक छोटे से गड़े की रूप में होती है, बाद में बढ़कर पूरा दात ही इसक वज़ा से खराब हो जाता है एक बड़े व्यक्ति को जहां हर 6 महीने में किसी योग के दन चिकित सक को दिखाने की सला दी जाती है वहीं बच्चे को भी हर 6 महीने में किसी दन चिकित सक को दिखाना जरूरी है ताकि आगे आने वाली किसी भी गंभीर समस्या से बचा जा सके तो ये सब तेर बच्चों के दूद के दात के महत हो अगर आपके नवजा शुशु के भी दूद के दात निकल रहे हैं तो इन बातों का ध्यान जरूर रखे अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिये गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ठाकि आपको हमारी लेक्टिस वीडियो का नोटिफिकेशन डेली मिल सके थैंक्स वाचिंग दिस वीडियो तिल दें स्टें हेल्दी एंड स्टें ब्यूटिफिल वित मी